Hello friends, welcome to my channel. आज हम guggula dravya जो है उसके बारे में देखेंगे, ठीक है, जो कि Dravya gun vigyan सेकेंड पार्ट का एक द्रव्य है, ठीक है। तो guggula dravya, सबसे पहले तो उसका गण जो है वो कौन से गण में है, तो वह सुश्रुत जी ने अपने गण में उसे रखा है, कौन सा, एलादि गण। तो ये अच्छे से याद रखना, एलादि गण जो है ये सुश्रुत जी ने बताया है, ठीक है। फिर इसका कुल जो है, इसकी फैमिली कौन सी है, that is a Burseraceae family, it belongs to Burseraceae family, okay. इसका लैटिन नेम जो है वो क्या है, Commiphora mukul, ठीक है, Commiphora mukul, ठीक है। अब इसके पर्याय जो है वो कौन कौन से हैं, तो देवधूप इसे बोला जाता है, कौशिक, महिषाक्ष, उलूखल और कुंभ, ठीक है। फिर अब हम इसका स्वरूप देखेंगे। तो स्वरूप जो है इसका बताया गया है कि एक छोटा वृक्ष रहता है या फिर हम गुल्म बोल सकते हैं, जो कि चार से छः फीट ऊंचा होता है, ठीक है। उसकी जो शाखाएं रहती है वो कांटेदार रहती है, बताया है। अब हम उसके पत्र की बात करते हैं ना, तो पत्र जो है वो क्या बोल रहा है कि नीम के समान वह संयुक्त रहते हैं, ठीक है। बाजू में आपको डायग्राम दिख रहा है, मतलब जो फोटो है उसमें दिख रहा है कि जो पत्र है उसके नीचे वाली जो डायग्राम है उसमें दिख रहा है कि जो उसके पत्र है वो कैसे है, नीम जो है नीम के पत्ते के समान कैसे है, संयुक्त है, ठीक है। फिर उसका पुष्प, पुष्प जो रहता है उसका कैसा रहता है, रक्तवर्ण और पंचदल रहता है। उसका फल जो है, फल भी, फल का भी यहाँ पर फोटो है, ठीक है। फल कैसा रहता है, मांसल रहता है, लंबा गोल और रक्त वर्ण का रहता है। रेड रेड दिख रहा है ना, वो रक्त वर्ण का उसका क्या रहता है, फल रहता है, ठीक है। फिर उसके बाद इसका निर्यास, निर्यास जो है, अ, ये ब्लैक कलर में थोड़ा सा है, निर्यास जो रहता है तो वह गाढ़ा रहता है, सुगंधित तथा अनेक वर्णी वह रहता है, ठीक है। और ये जो निर्यास है ना, इसे जब हम अग्नि में जलाते, अग्नि में जब इसे संपर्क में लाते हैं तो यह जलता है और धूप में पिघलता है और गर्म जल में यह दूध के समान पूरा मिक्स हो जाता है पूरा पानी में, ठीक है। ये हो गया इसका निर्यास के बारे में, ठीक है। अब हम थोड़ा सा इसका देखेंगे इसकी जातियाँ। तो इसकी जातियाँ जो है वह भाव मिश्र ने, अ, गुग्गुल के वर्ण भेद से पांच जाति बताई है। कौन कौन सी, तो महिषाक्ष, जो कि उसका हमने पर्याय भी बताए थे, है ना। तो महिषाक्ष, महानील, कुमुद, पव्य और कनक, ठीक है। तो ऐसी पांच जाति बताई गई है। जो महिषाक्ष है उसका कृष्ण वर्ण रहता है, महानील जो है उसका नील वर्ण रहता है, कुमुद जो है उसका कपीश वर्ण रहता है, पव्य जो है इसका रक्त वर्ण रहता है और कनक जो है इसका पीत वर्ण रहता है, ठीक है। अब यदि जो हमारे गुग्गुल है हमें कैसे पहचाने कि वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, श्रेष्ठ है, प्रशस्त है, तो जो प्रशस्त गुग्गुल है उसके लक्षण बताए गए हैं। तो कौन कौन से वो आठ लक्षण बताए हैं, हम बत-, देखेंगे वो। सबसे पहला तो वो स्निग्ध रहना चाहिए, कोमल रहना चाहिए, पिच्छिल, मधुरगंधी, तिक्त, पिताब, पानी में शीघ्र घुलने वाला और मिट्टी बालू से रहित रहना चाहिए, ठीक है। ओके, तो ये हो जाएगा प्रशस्त जो गुग्गुल है उसके लक्षण हो गए ये, ठीक है। अब हम इसकी उत्पत्ति स्थान देखेंगे तो इसकी उत्पत्ति स्थान कहाँ कहाँ की है? और अफ्रीका, बलूचिस्तान और भारत में कौन कौन से इसमें मिलता है? ये राजस्थान में मिलता है, मैसूर और सिंध में, ठीक है। तो अच्छे से याद रखना, अरब, अफ्रीका, बलूचिस्तान तथा भारत में सिंध, राजस्थान और मैसूर में यह प्राप्त होता है, यह उसका उत्पत्ति स्थान है, ठीक है। अब हम इसका देखेंगे कि इसको हम संग्रह कैसे करें, है ना। संग्रह काल इसका बताया गया है, तो कैसा बोल रहा है कि जो ग्रीष्म ऋतु रहता है उसमें इसके वृक्ष का हम निर्या मतलब वृक्ष का जो निर्यास रहता है बहुत ज़्यादा मात्रा में वो निकलता है, ठीक है। और वो निकल गया, ठीक है, तो शिशिर और जो हेमंत ऋतु है वहाँ पर वो जो निकला हुआ जो निर्यास रहता है वो जम जाता है और जम जाने पर हम उसका वहाँ शिशिर और हेमंत ऋतु जो है उसमें उसका संग्रह करते हैं। तो हम संग्रह काल अगर बोलेंगे तो कौन सा संग्रह काल है? शिशिर और हेमंत ऋतु में हम उसका संग्रह करते हैं और वो ग्रीष्म ऋतु में पिघल जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा मात्रा में उसका जो निर्यास है हमें मिल जाता है वो, ठीक है। अब केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है, तो इसमें जो उड़नशील तेल है वो पाया जाता है, राल और गोंद जो है इसमें पाया जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद इसका हम गुण देखेंगे तो गुण क्या है, है ना। तो जो पुराना गुग्गुल रहता है उसके गुण बताए गए हैं लघु, रुक्ष, तीक्ष्ण, विशद, सूक्ष्म, सर और सुगंधी, ठीक है। तो जो पुराना गुग्गुल है वो कैसा रहेगा? लघु, रुक्ष, तीक्ष्ण, विशद, सूक्ष्म, सर और सुगंधी इसके गुण हो गए। और जो नवीन गुग्गुल है, जो नया वाला जो गुग्गुल रहता है वह स्निग्ध रहता है और पिच्छिल रहता है, ये अच्छे से याद रखना, ठीक है। अब हम इसकी रस की बात करेंगे तो इसका रस जो है वो तिक्त और कटु बताया है, हम्म, विपाक जो है वो भी कटु बताया है और वीर्य जो है इसका क्या बताया है, उष्ण बताया है और प्रभाव इस त्रिदोष हर, ठीक है। जो सबसे अलग कर्म जो रहता है उससे हम क्या कहते हैं, प्रभाव कहते हैं, है ना। तो वो क्या बताया कि तीनों दोषों का वो शमन कर रहा है, मतलब कि त्रिदोष हर है वो, ठीक है। तो ये अच्छे से गुण इसके अच्छे से याद रखना कि इसका वीर्य उष्ण रहता है, विपाक कटु और रस जो है वो है तिक्त और कटु रहता है, ठीक है। अब हम इसके कर्म देखेंगे तो कर्म क्या बताया कि दोष कर्म जो है वो क्या है, तो वह उष्ण होने के कारण क्या करेगा कि वात का शमन करेगा, क्योंकि वात का गुण कौन सा रहता है, शीत गुण रहता है, है ना, तो उसके अपोजिट है, तो वात का शमन करेगा। और तीक्ष्णता प्लस उष्णता इसमें है तो इसके कारण यह कफ का शामक करेगा। रुक्ष विशद होने के कारण यह मेदोहर है, ठीक है, मेद का शमन करेगा, ठीक है। अब बाहरी कर्म क्या हो गया ना कि यह शोथहर है, वेदना स्थापन, व्रण शोधन, व्रण रोपण, जंतुघ्न बताया गया है, ठीक है। तो शोथ वगैरह होता है तो उसमें वो उसका उपयोग करते हैं हम, वेदना होती है ना, फिर व्रण वगैरह होते हैं तो उसका शोधन, रोपण करने में इसका कर्म बताया गया है। आभ्यंतर कर्म क्या है कि यह वात शामक है और उसके कारण वेदना स्थापन एवं नाड़ियों के लिए यह बलकर बताया गया है। वात शामक कर रहा है, उसके कारण वह वेदना स्थापन एवं नाड़ियों जो है उसमें वह बलकर है, ठीक है। अब पाचन संस्थान में क्या, दीपन, अनुलोमन, यकृत उत्तेजक, अर्शोघ्न, कृमिघ्न, इन सभी में ये उपयोग होता है, मतलब ये कार्य करता है वह। और यह सुगंधित होता है ना, तो सुगंधित होने के कारण क्या करता है ना कि यह कोष्ठगत जो दुर्गंधी रहती है उसका नाश करता है, जो कोष्ठ में जो दुर्गंधी रहती है उसका भी वह नाश करता है, ठीक है। अब हम रक्त व संस्थान के बारे में बताएंगे तो यह रक्त कण वर्धक है, हम्म? और श्वेत कण वर्धक और रक्त प्रसादन का यह कार्य करता है। श्वसन संस्थान में वही कि उष्ण तीक्ष्ण होने के कारण क्या करता है, यह कफ जो है उसको शमन करता है, कफ हर रहता है, और सुगंधित होने के कारण जो कफ दुर्गंध होता है तो उसे भी वह नाश करता है, ठीक है। अब मूत्रवह संस्थान में किस तरीके से, तो यह मूत्रल बताया गया है और अश्मीरी भेदन का यह कार्य करता है, ठीक है। अब प्रजनन संस्थान, प्रजनन संस्थान में किस तरीके से कार्य कर रहा है, तो यह आर्तव जनन बताया है। क्या बताया है? आर्तव जनन बताया गया है, ठीक है, ओके। अब सात्मीकरण में क्या बताया कि यह शरीर के सभी संस्थान को शक्ति मिल, मतलब इससे मिलती है, ठीक है। जो सब हमारे जो शरीर है उसके हर एक पार्ट को इससे क्या मिलती है, शक्ति मिलती है, मतलब कि बल्य रहता है, है ना, मतलब रसायन और बल्य इसका कार्य है, किसका, गुग्गुलु का, that is the Commiphora mukul, ठीक है। फिर उसके बाद जो नया गुग्गुल जो रहता है ना वह स्निग्ध होने के कारण बल्य कार्य करता है, और जो पुराना गुग्गुल रहता है वह रुक्ष होने के कारण क्या करता है, लेखन करता है, और वह मेद धातु जो है उसका क्षय करता है, मेद धातु जो है उसका क्या करता है, उसका मतलब कि शमन करता है, ठीक है। फिर उसके बाद त्वचा में किस तरीके से हो रहा है, तो यह कुष्ठघ्न है, वर्णीय है, ठीक है। और तापकर्म में तो ये उष्ण होने के कारण क्या करता है, शीत प्रशमन बताया है, ठीक है, ओके। अब हम इसका प्रयोग देखेंगे, तो हमने तो इसका कर्म तो देख लिया, तो कर्म के अनुसार इसका प्रयोग होगा, है ना। तो दोष प्रयोग कैसे, तो यह हमने बताया था कि कफ वात, मतलब ये मेन जो इसका प्रभाव है वो क्या है, त्रिदोषघ्न, है ना, तीनों दोषों का शमन करता है। लेकिन इसका दोष जब हम इसका प्रयोग करते हैं तो कफ वातिक विकारों में हम इसका करते हैं, ठीक है। फिर इसका बाह्य कर्म क्या है, तो संधिगत वात, जो भी वात से रिलेटेड जो विकार है, वात के संबंध में जो विकार है उसमें इसका हम लेप करते हैं, जैसे कि संधिगत वात हो गया, फिर आम वात हो गया, गंडमाला, अपची, ठीक है, फिर इसमें हम इसका लेप करते हैं। और जो भी दुर्गंध रहता है उसको नष्ट करने के लिए ये इसका हम धूपन करते हैं, ठीक है, ओके। अब आभ्यंतर में कैसा कि आमवात, संधिगत वात जो है ये इसके लिए ये क्या है, महा औषध मानी गई है, बहुत ज़्यादा उत्तम औषध जो है यह वात विकारों के लिए मानी गई है, क्या, गुग्गुलु को, ठीक है। अब इसका पाचन संस्थान में किस तरीके से हो रहा है कि यह अग्नि मांद्य, यकृत रो, यकृत रोग जो है, फिर विबंध, अर्श, कृमि, इसमें ये उपयोग होता है। रक्त के इसमें कौन से? तो पांडु, शोथ, गंडमाला, अपची ग्रंथि में इसका हम उपयोग करते हैं। फिर श्वसन संस्थान में वही हमने देखे थे कि कफघ्न रहता है ना ये तो क्या करेंगे? श्वास कास को यह उसके लिए यह प्रयोग में आता है, ठीक है, इस डिसीज में। फिर उसके बाद श्वसन संस्थान में हमने देखे श्वासकास, फिर मूत्र संस्थान में अश्मरी, मूत्रकृच्छ में यह काम आता है। प्रजनन संस्थान में क्लैब्य, शुक्र दौर्बल्य, कष्ट कष्ट आर्तव में इसके हम प्रयोग करते हैं इसका औषध का, ठीक है। सात्मीकरण में बताया वही हमने देखे थे ना कि पुराना जो गुग्गुल है वह मेदो रोग जो है उसके लिए हितकर रहता है और प्रमेह के लिए, और नया गुग्गुल जो रहता है जो कि स्निग्ध रहता है तो वो क्या करता है, बल्य और रसायन के तौर पर हमें काम करता है, ठीक है, हमारे शरीर में। और त्वचा में यह कुष्ठ वर्ण विकार जो है उसमें हम इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। और इसका प्रयोज्य अंग कौन सा होगा, निर्यास, जो कि हमने देखे थे, जो ब्लैक कलर का जो स्टार्टिंग में हमने फोटो देखे थे, तो वो निर्यास जो है वो जो है उसका प्रयोज्य अंग है, ठीक है। फिर उसके बाद आ, मात्रा मात्रा क्या बताई गई है निर्यास की, कि दो से चार ग्राम जो है वो मात्रा बताई गई है। और शोधन कैसे करते हैं ना हम इसका गुग्गुलु का, तो उसे गोदुग्ध जो है उसमें स्वेदन करके उसका हम शोधन करते हैं, ठीक है। अब विशिष्ट योग तो बहुत इसके इंपॉर्टेंट योग है जो कि बहुत ज़्यादा मतलब उपयोग में आते हैं, वो कौन कौन से, that is a Yograj guggul, Kaishore guggul और चंद्रप्रभा वटी। तो ये तीनों अच्छे से याद रहना चाहिए, कौन कौन से, योगराज गुग्गुल, कैशोर गुग्गुल और चंद्रप्रभा वटी, ठीक है। तो हमारा ये गुग्गुल जो है बहुत अच्छे से हो गया है, है ना। तो हमने क्या देखा, गुग्गुल जो है इसका Latin name is Commiphora mukul and its family is Burseraceae family, okay. तो ये अच्छे से याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट द्रव्य है ये। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड शेयर करना। Thank you.